रामपूर काउं में चिंकू और चिंकी अपनी मा के साथ रहते थे चिंकू और चिंके के पिता जी सहर में रहा करते थे चिंकू की मा सेट के घर में काम करती थी एक दिन जब वो काम से घर बापस लोटी तो बच्चे ने कहा मा, स्कूल में टीचर ने घर से पैसे लाने को कहा है तो मा ने पूछा क्यों पैसे क्यों मंगवाए हैं तुम लोगों की फीज तो मैंने जमा करा दी है तब बच्चों ने खुस होकर कहा मा, तुम्हे मालूमें अभी होली आने वाली है और हम सब स्कूल में होली खेलेंगे साथ ही मिठाई भी बटेगी टीचर ने गहा है कि अपने अपने घर से रंग गुलाल लाना और मिठाई के लिए पैसे भी ले याना मा, तुम मुझे पैसे देडेना और होली के दिन रंग और गुलाल के दिलभा देना ये सिनकर उसकी माँ सोच में पढ़ जाती है बच्चों मेरे पास पैसे नहीं है और तुम दोनों स्कूल से पहले छुटी ले लेना तुम लोगों के पास एक ही जोड़े कपड़े हैं अगर किसी ने रंग से खराब कर दिया तो तुम लोग क्या पहनोगे उसकी मा की बात सुनकर बच्चे रोने लगते हैं और बच्चे रोते-रोते करते हैं मा हम इतने गरीब क्यों हैं कि होली भी नहीं खियर जकते इस वार हम होली जरूर खेरेंगे अगर हम दोनों स्कूल नहीं जाएंगे तो हम लोगों के लिए घर में गुचिया और मिठाई बनाओ और गुलाल पुचकारी ला देना हम लोग घर पड़ी अपने दोस्तों के साथ होली खेड लेंगे तो उसकी मा ने बच्चों को सांथ करने के लिए बोल दिया कि ठीक है होली आएगी तब देखेंगे और स्कूल के कपड़ों को बचा कर रखना उसमें रंग ना लगने देना होली से चार दिन पहले बच्चे घर आकर मा को बताते हैं मा कल स्कूल में होली है परसों से छुट्टी है तुमने स्कूल जाने को मना किया लेकिन अब आप हम दोनों के लिए घर में गुजिया और मिठाई बना दो तो मा कहती है अच्छा कल बना दूँगी कल उसकी मा सेड के घर में काम करने जाती है सेड जी मुझे कुछ पैसे उधार दे दीजी मुझे अपने बच्चों के लिए खोली में गुजिया और मिठाई बनानी है उसकी मा सेड से बात करी रही थी तभी मालकिन बाहर आकर गुशे में कहती है नहीं तुम्हें कोई भी पैसे उधार नहीं मिलेंगे जो तुम्हारे पगार में से मिलता है तुम उसी में से काम चला लो मालकिन आप नाराज ना हो मैं तो सिप अपने बच्चों को खुश देखना चाहती हूं और लोगों के लिए खोली के लिए गुलाल रंग मिठाईया बनाना चाहती हूं मालकिन ने कहा बच्चे का तो बस बहाना है तो उसकी माने कहा मालकिन मैं कोई भीख नहीं मांग रही हूं मैं अपने पैसे उधार मांग रही हूं अगले महिने आप मेरे पगार से पैसे काट लेना नहीं खोली के नाम पर तुम्हें एक भी पैसा नहीं मिलेगा काम करना है तो करो बरना मत करो कोई मस्बूरी हो तो उधार दे भी दे लेकिन मौज मस्ती के लिए मैं एक भी पैसे तुम्हें उधार नहीं दूँगी बच्चों की मा बापस घर आ गई उसने बच्चों से कहा बच्चों मुझे पैसे नहीं मिले हैं इसलिए अब हम तुम लोगों के लिए पकवान नहीं बना पाएंगे और हम होली भी नहीं खेल सकते हैं यह सुनकर बच्चे रोने लगे और रोते रोते वहीं सो गया लेकिन उनके पड़ोसी ने उनकी मद्द किया उन्होंने अपनी मिठाईया गुलाल और उनके बच्चों के साथ सेर किया जिससे वे अपनी खुली खुसी-खुसी मना सके इसलिए इस कहानी से हमें यह सीप मिलती है कि कोई भी अगर अपने त्योहार मनाने में असमर्थ है उसके पास पैसे नहीं है तो हमें ऐसे लोगों की मदद जरूर करने चाहिए जिससे उनका वी फेस्टीवर हसी-खुसी बीच सके